बीते दिनों में सर हमने Zee News पर यह कोशिश की कि हम सबसे ठोस और सबसे विश्वसनीय कवरेज भारत चीन सीमा विवाद पर जो है वो अपने दर्शकों तक पहुंचाएं। आपके ऑफिसर्स से मेरी बात हुई, आप ही के सक्सेसर जनरल विक्रम सिंह से मेरी बात हुई। कुछ बातें जो सामने आई वो मैं आपके माध्यम से दर्शकों के सामने भी रख रही हूं, और वो ये है कि भाई चीन की सेना के पास अत्याधुनिक हथियार है, लेकिन उसके इस्तेमाल का अनुभव नहीं है उसके पास। एक बहुत बड़ा सच जो 135 करोड़ भारतीयों को जानना चाहिए पीएलए के प्रोपेगेंडा के खिलाफ, वो ये है कि 31 वर्षों में चीन की सेना यानी पीएलए ने कोई लड़ाई नहीं लड़ी है। इकतालीस वर्षों में उन्नीस में वियतनाम से लड़ी थी, वो हार गई थी। आज भी चीन की सेना में जो ज्यादातर सैनिक काम करते हैं तब पैदा भी नहीं हुए। और जापान में जो रिपोर्ट छपी वो ये कहती है कि चीन में अब 10 लाख से भी कम सैनिक हैं, क्योंकि चीन अपना सारा ध्यान फोकस करता है एयरफोर्स और नौसेना के विस्तार पर। इसीलिए कई एक्सपर्ट्स ये बात कहते हैं कि चीन की सेना जो है वो उसके सामान के जैसे ही मेड इन चाइना है, यानी बाहर से मजबूत दिखती है लेकिन चलने की गारंटी कोई नहीं लेता।
आदित्य, ऐसा है, फौज के अंदर कहा जाता है कि दुश्मन को कमज़ोर भी मत समझो और दुश्मन को ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर भी मत देखो, वास्तविकता से देखो। हमारे अंदर और चीन के अंदर कुछ फ़र्क है। हमारे यहाँ जो भी सैनिक आता है अपनी मर्जी से देश के ऊपर मरने मिटने के लिए, देश की सीमाओं की रक्षा के लिए, देश की संप्रभुता की रक्षा के लिए आता है, अपनी मर्जी से आता है। आज आपको पता होगा, कहीं पे अगर हम रिक्रूटिंग रैली करा दें, अगर एक हज़ार हम लोगों को भर्ती करने हैं तो कम से कम बीस हज़ार लोग भर्ती होने के लिए आते हैं। चीन के अंदर उनको चार साल आवश्यक तौर पर सैनिक बनना पड़ता है, चाहे वो चाहता है कि नहीं चाहता, चाहे उसका मन है कि नहीं है, जैसा भी है, क्योंकि उसको पार्टी की तरफ से हुक्म है आप जाकर नौकरी करिए, वो जाके नौकरी करता है। और इसलिए हमारे सैनिक के बीच में उनके सैनिक के बीच में फर्क है, और उस फर्क को जो समझते हैं वो अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। एक चीज के अंदर जिसके अंदर चीन ने प्रगति की है वो है हथियारों के अंदर उसने अपने आप को आत्मनिर्भर किया, क्योंकि वो जिसको हम कहते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, उसकी परवाह नहीं करता। उन्होंने कहीं गए, चाहे वो टेक्नोलॉजी खरीदी, चोरी की, कॉपी की, वो उन्होंने बना ली। हमारे यहाँ हम जो विश्व के जो नियम है उसके हिसाब से चलते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि हमारे पास चीज़ें अच्छी नहीं हैं, बहुत अच्छी हैं, बहुत उम्दा है, लड़ाई के अंदर बेहतरीन है, लेकिन क्योंकि प्रोपेगेंडा के तौर पर एक देश हमसे आगे है, साइबर वॉरफेयर के अंदर वो हमसे आगे है, वो लोगों के दिमाग के अंदर सोशल मीडिया के द्वारा बहुत सारी चीज़ें ऐसी डाल देता है कि हम उसको 10 फुट लंबा और 10 फुट चौड़ा समझने लगते हैं। ऐसा नहीं है, वास्तविकता ग्राउंड के ऊपर है और मुझे पूरा यकीन है कि भारतीय सेना अपने आप के अंदर हर कार्य के लिए सक्षम है।
और सर सबसे बड़ी बात एक ये भी है, और आप तो मुझसे ज़्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं कि भारतीय सेना देश की सेना है, और जब पीएलए के साथ उसका कंपैरिजन किया जाता है, पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो कि चाइना की सेना को कहा जाता है, शायद चाइना की सेना मुझे नहीं कहना चाहिए क्योंकि फैक्चुअली इनकरेक्ट है, क्योंकि वो जो रूलिंग सीसीपी है, जो कम्युनिस्ट पार्टी है चाइना की, उसकी सेना है, और हमारी सेना तो 135 करोड़ भारतीयों के लिए मिसाल है, रोल मॉडल से कम नहीं है। ये जो नैरेटिव सेट किया गया सर 1962 का, हिंदुस्तान और चाइना के संबंधों की जब बात की जाती है, इस सवाल ने मुझे बहुत परेशान किया और मैंने कई लोगों से, आप, आप ही के जैसे एक्सपर्ट से, जनरल विक्रम सिंह से भी पूछा कि ये 1962 को क्यों रेफरेंस पॉइंट बना दिया गया भारत चीन का, 1967 की बात क्यों नहीं करता कोई इस देश में?
ऐसा है कि हमारे देश में एक तबका ऐसा है जो नहीं चाहता कि देश की प्रशंसा हो। एक तबका ऐसा है जो हीन भाव से भरा हुआ है। एक तबका ऐसा है जो सोचता है कि सिर्फ वो, उनके परिवार या उनके रिश्तेदार ही सही थे। बासठ की लड़ाई लड़ाई नहीं थी। हमारे सैनिकों ने ना कुछ होते हुए भी बहुत कुछ किया। और मैं एक किताब रिकमेंड करना चाहूंगा आपके लिए भी और दर्शक गणों के लिए भी। ये कुणाल वर्मा जी ने लिखी है, किताब का नाम है 1962 वॉर दैट वाजंट, जहां हमारे सैनिक खड़े होकर लड़े, चीनी पिछड़ गए। जहां उनको हुक्म मिला कि नहीं पीछे चलो पीछे चलो, वो वहां पर जगह छोड़कर पीछे आ गए और चीनी उस जगह पर आ गए। तो बासठ का कोई कंपैरिजन नहीं है। बासठ के बाद सतासठ के अंदर हम देखते हैं नाथुला के ऊपर क्या हुआ। भारत बड़े अच्छे तरीके से उभरा उसके अंदर, और आज हम और ज़्यादा सक्षम हैं, हमें चिंता की ज़रूरत नहीं है। और ऐसे लोग जो, और मैं बहुत सोच समझकर इस शब्द को इस्तेमाल कर रहा हूं, जो बिके हुए हैं, जो सिर्फ पैसे के लालच में उल्टा सीधा लिखते हैं, जिनको वैसे कोई ज्ञान नहीं है, लेकिन वो किसी के कठपुतली की तरह इशारे के ऊपर नाचते हैं, ऐसे लोगों की का तिरस्कार होना चाहिए, उनका बहिष्कार होना चाहिए, और ऐसे लोग जो लिखते हैं उनको अलग कर देना चाहिए।
हम्म, ऐसे लोगों को जाहिर तौर पर जिन्होंने भारतीय सेना के इतिहास के पिक्चर के साथ छेड़छाड़ की है, उसके इतिहास के साथ छेड़छाड़ की है, उन्हें we need to hold them accountable. 1962 आपको किसकी चूक लगती है? पॉलिटिकल लीडरशिप की चूक थी?
आदित्य, ऐसा है 1962
जी सर।
ऐसा है उन्नीस सौ बासठ की अगर हम देखते हैं हमारी जो कमज़ोरी, वो कमज़ोरी हमारी लीडरशिप की कमज़ोरी थी। और उसके अंदर उस समय के रक्षा मंत्री, उस समय के प्रधानमंत्री, उस समय के रक्षा सचिव, उस समय के इंटेलिजेंस, सब इसके अंदर शामिल हैं। उनकी कोई बात नहीं करता है, सब सिर्फ सेना की बात करते हैं। इसीलिए मैंने आपको किताब रिकमेंड की है, उसको पढ़िएगा ज़रूर।
हम्म, हम्म, ये जो मौजूदा हालात है, ये जो सिचुएशन इस वक्त क्रिएट की गई है, आपको लगता है चीन चीन बहुत स्मार्ट है, उसको अपनी स्ट्रेंथ्स पता है? आपने कहा कि एनिमी की ताकत को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, फौजी ऐसे ही बात करते हैं और पूरा यकीन है पीएलए भी बेवकूफ़ नहीं है, वो भी ये बात समझ रही होगी कि भारतीय सेना से टकराना उसके लिए घातक साबित हो सकता है, ये जानते हुए कि ये सेना दुनिया की बड़ी सेनाओं में शुमार होती है, सबसे प्रोफेशनल है, सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक जैसे बड़े काम कर चुकी है दुश्मन की सीमा में जाकर, और बैटल हार्डन है।
देखिए, ऐसा है कि चीन के अंदर जो सीमा पर कुछ होता है वो लोकल नहीं है, वहाँ पे कोई लोकल डिसीजन नहीं लेता। ये सब फैसले बहुत ऊपर से आते हैं, सब पार्टी की जो ऊपर की हायरार्की है वहाँ से आते हैं। अगर वहाँ पे कोई ये कहे कि नहीं जी हमें तो पता ही नहीं था कि सेना वहाँ पे हमारी सेना क्या कर रही है बॉर्डर के ऊपर, तो गलत है। और इसलिए ये सोचने समझने की बात है कि ऐसा क्यों हो रहा है। और मुझे पूरा यकीन है कि हमारे लोग जो स्थिति पर नज़र रखे हुए हैं वो पूरे तरीके से इस चीज़ का विश्लेषण कर रहे हैं कि ये क्यों हुआ, इसका क्या कारण था और ये कैसे इसको ठीक करना है।
हम्म, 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 हम्म। सर, हमने तो Zee News पर यह फैसला लिया कि हम पीएलए से जुड़ी हुई तस्वीरें ही नहीं दिखाएंगे, हम वो झूठी फेक तस्वीरें नहीं दिखाएंगे जो सेना की ग्राउंड पर रियलिटी दिखाती ना हो, और हम अपनी सेना का पराक्रम दिखाएंगे, हम अपनी सेना का शौर्य दिखाएंगे, हम अपनी सेना की वीर गाथाएं दिखाएंगे। आपके सक्सेसर जनरल विक्रम सिंह जी आए थे, उन्होंने
मैं, मैं आपको बधाई देता हूं।
thank you sir, we are honoured that a general like you is uh, congratulating us. Thank you sir, thank you.
No signal, no worry. Presenting Zee News app with live TV, latest updates and expert opinion available on Google Play and App Store. Download it now.